नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। इस पर्टिकुलर वीडियो में दोस्तों मैं आपको काउंसलिंग से रिलेटेड, जो काउंसलिंग आपका 25 से शुरू है, 25 से जो काउंसलिंग स्टार्ट है जिसमें आपको कॉलेज का चॉइस फिलिंग करना है, उससे रिलेटेड सारी जानकारी देने वाले हैं। इसमें आपको गवर्नमेंट कॉलेज कितना है, प्राइवेट कितना है, constituent कितना है, अंगीभूत कितना कॉलेज आप चॉइस फिल कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन फ़ीस कितना लगेगा, उससे संबंधित सारी जानकारियाँ दोस्तों आपको यहाँ पर मिलने वाला है। तो ज़रूर अंत तक इस वीडियो को देखें और अच्छे से सब चीज़ सारा जानकारी ले लें, ताकि आप जब चॉइस फिलिंग करें तो कोई मिस्टेक्स ना हो। ओके, तो अंत तक देखें पूरा, आपको सब जानकारी यहाँ पर मिल जाएगा सभी प्रकार का। पहले आप अच्छे से देख लें। देखिए 25 से कर सकेंगे कॉलेज का चयन, जो कॉलेज का चयन है आप 25 से स्टार्ट है और 4 अगस्त तक कर सकते हैं। कैसे कैसे करना है देखिए, पहले एक बार पढ़ लेते हैं न्यूज़। ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय दरभंगा ने दो वर्षीय बीएड एवं शिक्षा शास्त्री में नामांकन के लिए ऑनलाइन काउंसलिंग की तिथि जारी कर दी है। Obviously C V C E T B Ed दो हज़ार बाईस की संयुक्त प्रवेश परीक्षा में सफल हुए अभ्यर्थी 25 जुलाई से लेकर 4 अगस्त तक आधिकारिक वेबसाइट, जो इसका ऑफिशियल वेबसाइट है Bihar C E T B Ed dot L N M U dot in पर लॉगिन कर ऑनलाइन काउंसलिंग वे कॉलेज संस्थानों में नामांकन के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकेंगे। 25 जुलाई से 4 अगस्त तक आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, जब आपको सुविधा हो तब कर लें। देखिए, सभी सफल अभ्यर्थी को काउंसलिंग की प्रक्रिया में भाग लेने के लिए रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है। सभी ईच स्टूडेंट जो भी क्वालिफाइड है, लिखा होगा आपके रिजल्ट में क्वालिफाइड है, जो भी क्वालिफाइड है उन सभी को सभी को रजिस्ट्रेशन कराना कंपलसरी है। चाहे आपका मैक्सिमम नंबर है, मिनिमम नंबर है, एवरेज नंबर है, जो भी है, सभी को रजिस्ट्रेशन कराना है। ओके, ऐसा नहीं कि आप सेकंड बार में कर लेंगे, दूसरा बार डेट का इंतजार मत करें। अभी डेट आपका मिला हुआ है तो इसी डेट में आप कोशिश करें कि आपका हो जाए, आगे का इंतजार मत करें। तो सभी स्टूडेंट को करना अनिवार्य है जो इसमें सफल हुए, मतलब जो क्वालिफाई हुए। अभ्यर्थियों का रजिस्ट्रेशन के समय ही कॉलेज संस्थानों का चयन करना होगा। जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे 25 अगस्त, 25 जुलाई के बाद जब भी करेंगे आप, उसी समय आपका कॉलेज का चॉइस फिलिंग भी करना होगा। देखिए 14 विश्वविद्यालय हैं इस बीएड के में, मतलब 14 विश्वविद्यालय हैं जिसमें तीन सौ चौदह विश्वविद्यालय के अंदर तीन सौ सैंतीस b.Ed कॉलेज हैं, छः ही सरकारी है पूरे बिहार में दोस्तों, मात्र छः सरकारी हैं। 29 अंगीभूत जिसको constituent कहते हैं, 302 प्राइवेट कॉलेज है और माइनॉरिटी कितना है 20 है, जिसमें 8 पुरुष और एक आठ महिला और एक पुरुष कॉलेज हैं और छत्तीस हज़ार आठ सौ पचास सीट है। देखिए 11 अगस्त को आवंटित कॉलेजों की सूची होगी जारी। जब आप चार अगस्त, चार अगस्त तक भरेंगे तो 11 अगस्त को जो पहला लिस्ट सीट अलॉटमेंट होगा, किस कॉलेज में किसका एडमिशन हुआ, उसके बाद जाके आपको पता चलेगा कि कितना कट ऑफ गया है और उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हैं। आप सोच सकते हैं कि आपका अगर मान लीजिए कम नंबर है तो आगे आपका गवर्नमेंट में होगा या प्राइवेट में होगा, आप अच्छे से उसको जान सकते हैं। तब तक आप अपना चॉइस फिलिंग कर लें।
देखिए दोस्तों, कितने कॉलेज का आप चॉइस फिलिंग कर सकते हैं, तो अधिकतम बारह कॉलेजों का कर सकेंगे चयन। अभ्यर्थी अधिकतम बारह महाविद्यालयों या संस्थानों का चयन कर सकेंगे। ओके, टोटल चौदह विश्वविद्यालय है जिसमें आप बारह का, का कर सकते हैं। प्रोफेसर मेहता ने कहा कि अभ्यर्थी सावधानी बरतते हुए वरीयता के आधार पर कॉलेजों संस्थानों का चयन करें, मतलब आप अपने सुविधा के अनुसार उसका चयन करें ताकि उनकी रुचि और सुविधा के अनुकूल कॉलेज संस्थान मिल सके। काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन शुल्क देखिए फीस कितना लगेगा, एक हज़ार रुपया जो भी अनरिजर्व्ड है जनरल कैंडिडेट को एक हज़ार रुपया लगेगा, साढ़े सात सौ रुपया बी सी, ई बी सी, महिला, ई डब्ल्यू एस, दिव्यांग सबके लिए साढ़े सात सौ है और एस सी एस टी के लिए पाँच सौ रुपया है। और देखिए दोस्तों, छत्तीस हज़ार आठ सौ पचास सीटें के लिए एक लाख सैंतालीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस अभ्यर्थी हैं। प्रोफेसर मेहता ने बताया कि राज्य भर के चौदह विश्वविद्यालय के तीन सौ सैंतीस b.Ed कॉलेज संस्थानों में छत्तीस हज़ार आठ सौ पचास सीटों पर नामांकन होना है। इनमें छः सरकारी, उनतीस अंगीभूत, तीन सौ दो प्राइवेट, बीस अल्पसंख्यक, आठ महिला भी एक पुरुष कॉलेज शामिल है। सभी कॉलेजों का लिस्ट वेबसाइट पर उपलब्ध है। अभ्यर्थी अपनी रुचि और सुविधा के अनुसार कॉलेज संस्थानों का चयन कर सकेंगे। कॉलेज संस्थानों को आवंटन मेधा रोस्टर एवं कॉलेज चुनाव की वरीयता के आधार पर होगा। प्रोफेसर मेहता ने अभ्यर्थी को इस बात पर विशेष ध्यान रखने के लिए कहा है कि काउंसलिंग के लिए सिर्फ एक ही बार रजिस्ट्रेशन होगा। बार बार हम यही बात कर रहे हैं कि एक ही बार रजिस्ट्रेशन होगा तो सारे स्टूडेंट इसी में अपना रजिस्ट्रेशन करा ले। इसलिए सभी सफल विद्यार्थी अभ्यर्थी 25 जुलाई से 4 अगस्त तक रजिस्ट्रेशन अवश्य करा ले। सारे स्टूडेंट जरूर सुने इसको, सब अपना रजिस्ट्रेशन करा ले। हो सकता है आपको बाद में कॉलेज में, लेकिन आप रजिस्ट्रेशन करा ले। यदि आपको लेना है तो बीएड में एडमिशन लेना है तो आप जरूर रजिस्ट्रेशन करा ले। देखिए, दो वर्षीय सी टी बी एड बाईस के राज्य नोडल पदाधिकारी जो हैं अशोक मेहता ने बताया कि 11 अगस्त को वेबसाइट पर आवंटित कॉलेज संस्थानों की सूची जारी कर दी जाएगी। 11 अगस्त 22 अगस्त के बीच अभ्यर्थी आवंटित कॉलेज संस्थानों के लिए सहमति देंगे। 11 से 22 के बीच आपको मतलब सहमति देना होगा कि आपको लेना है या नहीं लेना है। अगर लेना है तो वे तीन हज़ार रुपये आंशिक नामांकन शुल्क, जो पार्शियल नामांकन शुल्क है, एडमिशन फीस है तीन हज़ार रुपये, वो आपको जमा करना होगा। ऑनलाइन ही ऑनलाइन ही जमा करेंगे। इसके बाद 12 से 26 अगस्त तक अभ्यर्थी आवंटित कॉलेज संस्थान में पेपर सत्यापन करवाएंगे। उसके बाद 12 से 26 अगस्त के बीच आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। इसके बाद नामांकन हो सकेगा, देन आफ्टर आपका एडमिशन होगा। काउंसलिंग से लेकर नामांकन तक की प्रक्रिया में किसी प्रकार की असुविधा होने पर ऑनलाइन सॉरी हेल्पलाइन नंबर दिया गया है। काउंसलिंग से लेकर एडमिशन तक अगर किसी प्रकार का दिक्कत होता है आप हेल्पलाइन नंबर इस पर कॉल कर सकते हैं या इस पर ईमेल कर सकते हैं। देखिए रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से होगा, काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन इस प्रकार से होगा। देखिए दोस्तों, अभ्यर्थी पहले आधिकारिक वेबसाइट पर रजिस्टर्ड ईमेल एवं पासवर्ड द्वारा लॉगिन करें। रजिस्टर्ड और रिजल्ट एवं रैंक का सत्यापित कर लें। अपना रजिस्टर्ड ईमेल आईडी जो आपका पासवर्ड आप डाले थे उस समय आपके पास तो होगा ही, उससे आप अपना लॉगिन करें या फिर रिजल्ट आपका आप खुद आ जाएगा, उसको आप एक प्रकार से वेरिफिकेशन करा लें। नामांकन के लिए विश्वविद्यालय का चयन करें, उसके बाद आपको जो भी यूनिवर्सिटी जो उसका आपको चयन करना होगा। एक ही विश्वविद्यालय अथवा एक से अधिक विश्वविद्यालय से बारह महाविद्यालय संस्थानों का चयन कर सकेंगे, या तो एक ही विश्वविद्यालय में अगर बारह कॉलेज हैं उसमें एफिलिएटेड तो उसका कर लें, या अलग अलग विश्वविद्यालय से भी आप कर सकते हैं। कॉलेज को वरीयता क्रम में व्यवस्थित कर दें। एक प्रकार से आपको प्रायोरिटीज वाइज किसको आप पहले प्रायोरिटी देते हैं उसको पहले रखें, और उसके बाद प्रायोरिटी कम जैसे होते जाएगा उसका नंबर मतलब लास्ट करते जाएँ। सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी जिसको देते हैं आप उसको फर्स्ट पर रखें, उसके बाद सेकंड थर्ड फोर्थ इस प्रकार से रखें। जिसमें आप नहीं जाना चाहते उसको बारहवें नंबर पर रखें। चुने गए कॉलेज को पुनः जांच कर लें, फिर उसे सेव करें। इन सभी प्रक्रिया पूरी करने के बाद ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुल्क जमा करें। शुल्क सफलतापूर्वक जमा होने पर उस पेज का फाइनल प्रिंट आउट कर लें। पेमेंट होने के बाद आप मतलब प्रिंट आउट निकालें। इस प्रकार काउंसलिंग की रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया पूरी हो जाएगी, तब आपका रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया जो है वो पूरा हो जाएगा दोस्तों। तो ये पूरा प्रोसेस था कि आप मतलब रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से कर सकेंगे, कितना फीस लगेगा, कितने कॉलेज को आप चॉइस फिल कर सकते हैं। तो बारह कॉलेज चॉइस फिल कर सकते हैं। प्रायोरिटीज़ वाइज आपको कॉलेज का नाम देना है जहां आपको सुविधा हो। ओके दोस्तों, तो ज़रूर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आगे जो भी नोटिफिकेशन वगैरह आएगा बीएड से रिलेटेड तो हम आपको बताएंगे। ओके, और कोई क्वेरी हो तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।